Hello everyone, welcome back to MetaMaster. और आज की वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाली है। सारे अपडेट्स जो भी आपके मन में क्वेश्चन है सारे आज रिजॉल्व होने वाले हैं MFEV coins को लेकर, राइट। सो, हम लोग registration का देखेंगे, registration कैसे करना है, अपने वॉलेट को वेरीफाई कैसे करना है, फंड्स कैसे आएगा USDT का और MFEV coin उससे कैसे परचेज कर सकते हैं, ये सारी क्वेरीज जो है आज के इस वीडियो के माध्यम से आपकी दूर हो जाएंगी, राइट। सो सबसे पहले आप लोग को ये जो वेबसाइट है mfeb.io इसे ओपन करना है, राइट। सो ये देखिए वेबसाइट आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखेगा। यहीं पर आपको जाके अपना वेबसाइट को सेटअप करना है। सो, यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो एक ऑप्शन आपको दिखेगा, that is sign up, right. ये साइन अप ऑप्शन आपको यहाँ दिख रहा है, इधर पे क्लिक करना है, राइट। और साइन अप क्लिक करते ही आपके सामने कुछ ऐसा फॉर्म आ जाएगा भरने के लिए। इसमें आपने सारी डिटेल्स डालनी है, ठीक है। आप अपना नाम से चालू कर सकते हैं, राइट। ये आपने नाम चालू कर दिया, ये first name, second name, right. और अ, बेहतर यही रहेगा कि आप जो है अपना नाम अपने ईमेल आईडी का रखें ताकि आपको अपना ईमेल आईडी भी याद रहे। और एक स्ट्रॉन्ग पासवर्ड सेट करना है, राइट। ये देखिए इधर पासवर्ड सेटअप हो गया, कंट्री चेक कर लिया, राइट। ये हमने <clears throat> कोई भी आप प्रोफेशन चुन सकते हैं, जो भी प्रोफेशन है आपका, सेल्फ एम्प्लॉयड है, self employed investor, whatever you feel is applicable to you, यहाँ आप क्लिक करेंगे, राइट। और हमारा इंटरेस्ट अभी क्योंकि सीड राउंड तो ऑलरेडी सेल आउट हो चुका है, प्राइवेट राउंड भी खत्म होने वाला है, तो अभी I have done private round, right. And how did you hear about us, you can write advertisement, YouTube promotion, बहुत सारे ऑप्शन है। नेक्स्ट जो ऑप्शन है रेफरल कोड, ये भी काफी इंपॉर्टेंट है। आपके टीम मेंबर्स ने आपको रेफरल कोड भी दिया होगा, अगर आपके पास रेफरल कोड नहीं आप यहाँ से भी देख सकते हैं, राइट। और जो बेहतर यही रहेगा कि हम एक हायरार्की फॉलो करके जो रेफरल कोड हमें टीम मेंबर्स द्वारा प्राप्त हुआ है उसके तरफ ही हम लोग उसको ही यहाँ पर अप्लाई करें, राइट। तो इसी तरह से आगे बढ़े जाना है। तो ये रेफरल कोड डालते ही आपको क्लिक करना है रजिस्टर, राइट। अब जैसे आप लोग रजिस्टर करेंगे आप लोग का अपना आईडी क्रिएट हो जाएगा, राइट। आप चाहे तो इसको सेव भी करके रख सकते हैं अपने गूगल सिस्टम में। और ये बहुत बड़ी एडवाइस है कि आप वैसा ही ईमेल आईडी यूज किए जो आप रेगुलरली फ्रीक्वेंटली यूज करते हैं, राइट। ऐसा ईमेल आईडी मत यूज किए जो कभी आपने यूज नहीं किया, नया है, है ना। उसको फ्रीक्वेंटली यूज करना जरूरी है, ताकि क्योंकि आपके जो भी वेरिफिकेशंस हैं, जो भी ओटीपी से सारी इस ईमेल आईडी में आने वाली हैं, राइट। अब हमारा साइन अप प्रोसेस इसमें आप देख सकते हो कंप्लीट हो चुका है।
तो अभी आप लोग लॉगिन क्लिक कर सकते हैं। लॉगिन में आपने आपका यूजर नेम आपको पता ही है, देखिए मैंने तो ऑलरेडी सेव कर दिया था तो इसमें पहले से ही आ रहा है यूजर नेम पासवर्ड। मैंने रिमेम्बर में भी क्लिक कर सकता हूँ और यहाँ मैं लॉगिन कर दूंगा, राइट। अभी आप देख सकते हो ये जो अकाउंट है ये इनएक्टिव है, इसे हमें एक्टिवेट करना पड़ेगा अपने ईमेल आईडी के थ्रू। सो यहाँ आपको अपना ईमेल आईडी खोलना है जिसके थ्रू आपने अपना REGISTRATION किया है, राइट। इधर पे आपको कंफर्म ईमेल एड्रेस में क्लिक करना चाहिए, इसके बाद ही आपका जो अकाउंट है वो एक्टिव होगा। तो जैसे ही आप कंफर्म बटन दबाएंगे आपको अपने आप से कॉन्ग्रेचुलेशन मैसेज आ जाएगा, you have successfully verified your email address, और अब हमारा अकाउंट जो है एक्टिव हो चुका है। Now we will be able to log in successfully, right. So ये लॉग इन मेन्यू आ चुका है, ये मैंने लॉग इन डिटेल्स डाल दी है यहाँ पर, राइट। सो यहाँ लॉगिन डालते ही क्लिक करना है, राइट। सो इस तरह से फिर से आपको वो ओटीपी मांगेगा। अगेन आपको जो अपना ईमेल आईडी जो है यहाँ पर चेक करना पड़ेगा, वहां पर आपको जो ओटीपी आएगी यहाँ आप पेस्ट कर देंगे। एक सिक्स डिजिट की ओटीपी आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी, राइट। तो ये जो ओटीपी मेरे पास आई है मैं इसको फीड कर रहा हूँ यहाँ पे। ओके, तो यहाँ से आपको प्रोसीड करना है। अब आपको डैशबोर्ड देखने को मिलेगा जो कि MFEV COIN का डैशबोर्ड है, जहाँ पे इसकी पूरी जो प्रोसीडिंग्स है आप लाइव देख सकते हैं। ओके, तो जैसा कि आप सबको पता है कि ये जो MFEV coins है ये चार राउंड में दिए जाने हैं। And the first round that is the seed round, जिसमें एंजल इन्वेस्टर, कैपिटल वेंचर्स लोग होते हैं, उन्होंने पैसा इसमें लगा के हंड्रेड परसेंट ये सोल्ड हो चुका है, राइट। और इससे ही आप समझ सकते हैं कि किस स्पीड से बढ़ रहा है। जो बिटकॉइन दस साल में नहीं कर पाए, यहाँ आप देख सकते हैं कुछ महीनों में हो चुका है, राइट। सो डेफिनेटली इसी चीज में हेल्प करने के लिए आपको ये वीडियो बनाया जा रहा है और ये आ, हम लोग बहुत ही क्लोजर जाने वाले हैं इस चीज के, राइट। क्योंकि दो दिन में, दो या तीन दिन के अंदर ये सारे जो कॉइन्स आप देख सकते हैं प्राइवेट राउंड जहाँ पे दस सेंट में मिल रहा है MFEV coin, already almost sixty percent sell out हो चुका है। अब हार्डली दो दिन बचे और आपको पता है लास्ट डेज में जो स्पीड रहती है सेलिंग के, बाइंग की, वो काफी काफी हाई रेट पे रहती है। तो बेहतर ये है कि आप इस वीडियो को देखने के बाद ही तुरंत ही अपना जो अकाउंट है उसको रजिस्टर करो, है ना, और MFEV coins अपने फंड्स इनपुट करके फंड्स मंगवा के आप MFEV coins जल्द से जल्द खरीद लीजिए, because अभी ये एक तरह से first come first serve basis पे आ चुका है। क्योंकि इसके बाद जो पब्लिक राउंड आएगा, जो प्री सेल राउंड आएगा, it is available on first come first serve basis only, right. और उसका प्राइस भी जो है यहाँ से डबल हो जाएगा। अभी ये ten, ten U point ten USDT का है, राइट। इसके बाद ये पॉइंट टू यूएसडी का हो जाएगा, राइट। सो आप जितना देर करेंगे उतना आपको हायर प्राइसेस में खरीदना पड़ेगा, राइट। सो ये कुछ इस तरह का इंटरफेस जो है आपको देखने को मिलेगा MFEV COIN का, राइट। तो अभी जो प्राइवेट राउंड चल रहा है वो एक्टिव है, जो यहाँ पे देखने को मिल रहा है, राइट। और अभी जो कॉइन का प्राइस है वो पॉइंट वन यूएस डॉलर है, राइट। सो यहाँ पर आप जो है अपना अ, अ, देख सकते हैं कि अ, क्या इसका प्रोसेस अभी चल रहा है। तो अभी करंट हमने देख लिया, प्राइवेट राउंड चल रहा है, ओके। अब इसके बाद यहाँ पे आप देखेंगे डिपॉजिट। अब डिपॉजिट करने के लिए कंपनी ने अपने दो वॉलेट शेयर किए हैं। एक टी आर सी ट्वेंटी है जो कि अपना ट्रोन Blockchain पर है, जो USDT स्टेबल कॉइन मैन्युफैक्चर करता है, माइन करता है, राइट। और दूसरा है बाइनेंस वाला। तो आप इन दोनों में से किसी भी एक ऑप्शन को सेलेक्ट कर सकते हैं, राइट। हालांकि टी आर सी ट्वेंटी को ज्यादा सजेस्ट किया जाता है क्योंकि ट्रांजैक्शन स्पीड फास्ट है और उसका जो फीस जो है लो है, राइट। सो आप लोगों को इस टी आर सी ट्वेंटी में क्लिक करना है, ठीक है। और ये आपको इसको पहले वेरीफाई करा लेना है, राइट। सो ये ओटीपी अगेन आपकी ईमेल आईडी पर जाएगी, ठीक है। सिक्स डिजिट का ओटीपी आपकी ईमेल आईडी में। इससे आप लोग पता कर सकते हैं कि आपका जो ईमेल आईडी है कितना इंपॉर्टेंस प्ले करने वाला है, ओके। सो आप ईमेल आईडी से इसमें इनपुट कर सकते हैं। तो इस तरह से आप वेरिफिकेशन थोड़ा एक दो बार आपको और ट्रायल करना पड़ सकता है इसका, राइट। फिर से आप सेंड ओटीपी कर सकते हैं अगर वेरिफिकेशन फेल्ड होता है तो, राइट। जिसके लिए आपको सिक्सटी सेकेंड्स का टाइमिंग भी रखना पड़ता है, उसके बाद ही नेक्स्ट ओटीपी जनरेट होगा। सो ये सब चीजें आ सकती हैं बीच में आपके, जिससे आपको मतलब वरी नहीं करना है, राइट, और वापस ट्राई करना है। तो यहाँ आपने जैसे ही वेरीफाई क्लिक किया, ये जो आपका ईमेल आईडी है प्रॉपरली वेरीफाई हो जाएगा। तो ये जो है कंपनी का आपको क्यूआर कोड यहाँ पे फ्लैश करने लग जाएगा, ठीक है। अब यहाँ से आप लोग जो है USDT जो है परचेस किया हुआ जो भी आपके फंड एडेड है, राइट, आपके डैशबोर्ड, ये आपका डैशबोर्ड है। अभी अपना अगर हम लोग डैशबोर्ड देखेंगे तो ना ही मेरे पास कोई MFEV COIN है और ना ही मेरे पास वॉलेट में कोई फंड है। अब फंड लेने के दो तरीके हैं, या तो आप आपके, आप क्योंकि आपका अपना MFEV में ये अकाउंट सेटअप हो गया है तो आपकी ईमेल आईडी के थ्रू आपके जो टीम मेंबर्स है, आपकी जो अपलाइन है, वो आपको आपके ईमेल आईडी के थ्रू इंटरनल ट्रांसफर कर सकते हैं, right. That is the first step to get USDT. आपको पता है बिना USDT के हम लोग जो है MFEV coins को परचेस नहीं कर सकते, राइट। सो MFEV COIN के लिए USDT चाहिए और USDT coins के लिए आइदर आपका या तो आपके खुद के वॉलेट में आपके पड़ा हो, है ना, USDT, वो बाइनेंस में हो सकता है, वजीरेक्स में हो सकता है, ट्रस्ट वॉलेट में हो सकता है, जहां भी आपके पास पड़ा हुआ है USDT, आप बस क्या करेंगे, यहाँ USDT या BEP20 किसी में भी जाकर ये जो कंपनी का क्यूआर कोड है, ये एक तरह से उनका वॉलेट एड्रेस है, यहाँ पर आप ट्रांसफर कर देंगे। तो एक तो वॉलेट टू वॉलेट आप ट्रांसफर कर सकते हैं, that is the first way. Second, आपके अपलाइन में जो आपके टीम मेंबर्स है वो भी आपको इंटरनली ट्रांसफर कर सकते हैं। तो यहाँ जो भी ट्रांजैक्शन आप करेंगे ये इधर पे रिफ्लेक्ट करने लग जाएगी, ठीक है। सो ये क्यूआर कोड के थ्रू आप जो है USDT को डिपॉजिट कर सकते हैं, राइट। ये ये तरीका था। अब मैं आपको इसमें लाइव दिखाता हूँ कि जो MFEV COIN है आप लोग को ट्रांसफर कैसे करना है, इंटरनल ट्रांसफर कैसे करना है, फंड्स कैसे मंगाना और MFEV COIN कैसे खरीद सकते हैं, उसका वीडियो अभी हम देखेंगे, राइट। ये तो था रजिस्ट्रेशन और अपना अकाउंट को वेरीफाई करने का, अपने वॉलेट को वेरीफाई करने का, राइट। मतलब आप एक तरह से मेरा अकाउंट रेडी है USDT रिसीव करने के लिए, है ना, और MFEV COIN purchase करने के लिए, राइट। एक चीज आप ध्यान रखेंगे कि जो USDT है हमारा, USDT ट्रांसफर हो सकता है ना ईमेल ईमेल आईडी के थ्रू एक अकाउंट से दूसरे अकाउंट में जो है हमारा email ID transfer USDT transfer हो सकता है। यहाँ देख सकते हैं आप इंटरनल ट्रांसफर वाला ऑप्शन है। तो यहाँ बस कुछ नहीं, जिस भी बंदे को हमें भेजना है, ठीक है, मान लीजिए मैंने अपना ही ईमेल आईडी इसमें डाल के देख लिया, ठीक है। अब क्या कुछ जैसे ही आप इसमें आप अपना ईमेल आईडी लिखेंगे और अमाउंट लिखेंगे, वो अमाउंट इसमें ट्रांसफर हो जाएगा। और आपकी वेरिफिकेशन के लिए जैसे ही आप ईमेल आईडी लिखेंगे बंदे का, और अगर वो जो पर्सन है वो ऑथेंटिक है तो इसका जो है नाम यहाँ पर आपको डिस्प्ले करने को मिलेगा, ठीक है। इससे आप अश्योर हो सकते हो कि जिस व्यक्ति को आप USDT ट्रांसफर कर रहे हैं वो एक ऑथेंटिक पर्सन है, वो एक रजिस्टर्ड पर्सन है, ठीक है। उसने अपना ईमेल ये सब वेरीफाई किया हुआ है, राइट। और यहाँ पे आप क्या है USDT का अमाउंट लिख सकते हैं जो कि मिनिमम टेन USDT है, ठीक है। और ऐसे ही आप जैसे ही सेंड करेंगे उस बंदे को तुरंत उसके अकाउंट में USDT जो है एनकैश हो जाएगा। तो इसी मीडियम के थ्रू, है ना, इसी मीडियम के थ्रू आप USDT कैश अपने अपलाइन से रिसीव कर सकते हैं और वो यूज किया जा सकता है USDT को परचेज करने के लिए, राइट। सो ये तो था इंटरनल ट्रांसफर वाला। और अभी फिर से बता रहा हूँ, MFEV COIN जो है ट्रांसफर नहीं हो सकते। MFEV COIN जैसे ही आपने USDT की मदद से खरीदे वो लॉक हो जाएंगे, वो आपके अपने हो जाएंगे, ठीक है। It is it can not be transfer. ऐसा नहीं हो सकता कि एक व्यक्ति ने एक लाख MFEV COIN ले लिया और वो ट्रांसफर कर सकता ना, ये एक यूनिक एसेट है, ठीक है। MFEV coin is like your marksheet, वो आपकी अपनी है और दूसरे काम नहीं आने वाली, ठीक है। बट USDT जो है, जो फंड्स है वो आप ट्रांसफर कर सकते हैं। मान लीजिए आपने किसी से टेन थाउजेंड USDT मंगा लिया और आपने क्या है आठ हजार USDT का MFEV COIN ले लिया, बाकी दो हजार जो है आप चाहे तो अपने टीम मेंबर्स को ईमेल आईडी के थ्रू इंटरनल ट्रांसफर कर सकते हैं, राइट। सो ये प्रोसेस आई आई होप आपको क्लियर आ गई होगी। किसी कोई डाउट है तो comment section is open, you can leave your comments, I will be happy to.
तो USDT ट्रांसफर करना और MFEV coin खरीदने का एक लाइव डेमो हम देखने वाले हैं। ये आप एक अकाउंट देख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ऑलरेडी 500 MeV coins हैं। अब देखिए यहाँ पे क्या दिखा रहा है, लॉक्ड है, ये ट्रांसफर नहीं होने वाले, ठीक है। बट वॉलेट में आप देख सकते हैं यहाँ पे 207 USDT यहाँ पे रखे हुए हैं। तो इसको मैं इंटरनली जो है ट्रांसफर कर सकता हूँ, ठीक है। अगेन इंटरनल ट्रांसफर यूज करके यहाँ ईमेल आईडी एंटर करूंगा और ईमेल आईडी एंटर करते ही उस बंदे का नाम आ जाएगा। और ये देखिए 10 मिनिमम USDT आप ट्रांसफर कर सकते हैं। तो यहाँ मैंने 50 के अमाउंट डाल दी, यहाँ सबमिट क्लिक करेंगे, राइट। ये देखिए यहाँ पर <clears throat> आपको जो है ट्रांजैक्शंस में शो करने लग जाएगा कि आपने जो है 50 USDT transfer कर दी, कर दिए हैं। तो ये तो हुआ USDT transfer करने का प्रोसीजर। तो आपका जो 207 का बैलेंस है ये ऑटोमेटिकली इसमें 50 जो है ट्रांजैक्शन डिडक्ट हो जाएगा और उसकी डिटेल्स यहाँ पर आ जाएंगी कि ट्रांजैक्शन की आईडी क्या है, किस ईमेल आईडी पर गई है, कितना अमाउंट गया है, सक्सेस रहा है, फेलियर रहा है और किस पर्टिकुलर, अ, डेट पर गया है, राइट। अब देखते हैं कि MFEV coin, अब तो हमने देखो ट्रांसफर करना सीख लिया, अब MFEV coin जो है खरीदना कैसे है, राइट। तो यहाँ आप जाएंगे, यहाँ बाय कॉइन का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करेंगे, राइट। बाय का ऑप्शन क्लिक करते ही आपको दिखाएगा कि भाई आपके पास इतना USDT available है। अभी आपको ध्यान हो हमने 50 USDT जो है ट्रांसफर कर दिए थे टू फिफ्टी, टू हंड्रेड सेवन से, तो अब अपने पास 207 माइनस 50 इतना USDT है, राइट। सो यहाँ, आ, आपको अगर परचेसिंग करनी है तो इसका ही बड़ा सिंपल तरीका है। अभी आपने देखा मेरे पास ये अवेलेबल बैलेंस है क्योंकि 50 तो ट्रांसफर हो चुका है। अब यहाँ मैं जैसे ही बाय now करूंगा मेरे को 50 USDT की जितनी भी, आ, मिल सकती हैं MFEV coin वो यहाँ पे रिफ्लेक्ट होना चालू हो जाएगी, राइट। सो ये देखिए आप लोग, यहाँ जैसे ही मैं बाय कॉइन क्लिक करूंगा आप ये देख सकते हो, are you sure you want to buy 100 F M MFEV coins, right. यहाँ पे आप प्रोसीड में क्लिक करेंगे, फिर ओटीपी के थ्रू आपका वेरिफिकेशन होगा, राइट। और आप ये देख सकते हैं पहले जो थे मेरे पास 500 MFEV coin थे और अब मेरे इसमें 100 MFEV coin जो है ऐड हो चुके हैं और मेरा बैलेंस जो है वो यूज्ड अप हो चुका है ना। अगर आपको ध्यान हो तो स्टार्टिंग में जो मेरा बैलेंस था 207 था, फिर मैंने फिफ्टी ट्रा-, 50 मैंने इंटरनल ट्रांसफर कर दिए और बाकी जो 50 था उसका मैंने इस्तेमाल करके 100 MFEV coins खरीद लिए। तो कुछ इस तरह की इनकी मैकेनिज्म है जिसका आपने लाइव डेमो देख लिया, ठीक है। अब इसमें कुछ बातें जो है हमें काफी ध्यान रखनी है। पहला तो ईमेल आईडी उसको सिक्योर करना है, फ्रीक्वेंटली यूज करने वाला है, उसकी जो रिकवरी, जो ईमेल आईडी आप इसमें यूज कर रहे हैं, जो जीमेल आईडी आप यूज कर रहे हैं, यही आपकी आइडेंटिटी रहने वाली है। और, अ, मेक श्योर कि आपने जिस ईमेल आईडी को दिया है उसका आपने रिकवरी भी एक proper, अ, email ID, recovery email ID भी दे रखा है, ताकि आप कभी भूल जाओ तो उसको रिकवर किया जा सके, राइट। क्योंकि सारे आपके वॉलेट वेरिफिकेशन और ओटीपीज, एक एक ट्रांजैक्शन के लिए ओटीपीज आपके ईमेल आईडी पर ही आएगा, राइट। I hope आपको ऑलरेडी पता है ईमेल का क्या इंपॉर्टेंस होता है, but again, uh, as a community इस चीज की अंडरस्टैंडिंग रहना काफी इंपॉर्टेंट है हम सब लोगों के लिए।
तो ये सब चीजें फाइनल आपको बस कुछ चीजें बतानी थी। एक तो जीमेल आईडी का मैंने बता दिया, और जीमेल आईडी आप इसमें चेंज भी नहीं कर पाएँगे। जीमेल आईडी किसी भी हालत में जो आपकी है वो चेंज नहीं हो सकती, इसलिए उस पर इतना स्ट्रेस दिया जा रहा है, राइट। और जो पेमेंट के थ्रू के लिए, वॉलेट पेमेंट के लिए आप टी आर सी ट्वेंटी का इस्तेमाल करें, क्योंकि इसकी लो फीस है और हाई ट्रांजैक्शन, अ, सक्सेस रेशियो है, राइट। फंड्स आपको बता दिया मैंने, दो तरीके हैं, या तो आपके टीम मेंबर्स आपको आपके ईमेल आईडी में इंटरनल ट्रांसफर कर सकते हैं, या आपके वॉलेट में अगर आपके पास फंड है तो आप जो है, अ, ये जो क्यू आर कोड है, राइट, इसमें ट्रांसफर कर सकते हैं। अपने वॉलेट टू वॉलेट ट्रांसफर भी पॉसिबल है इसमें, राइट। सो इन सब चीजों का हम लोग ध्यान रखें। और किसी को कोई भी इशू हो, अ, आप please contact your team members. But, अ, ये एक once in a life time opportunity है। इसकी जो हाइप है, मतलब हैप्पी सर ने तो clear two and half lakh times बोल दिया, ढाई लाख गुना का बोला, मिनिमम इतना तो होगा। अगेन इसमें भी patience is the key, right. And हमारे पास, अ, लॉकिंग प्रोसीजर भी है, ठीक है। आप जो MFEV coins ले रहे हो वो फेज वाइज ही अनलॉक होंगे, ताकि, अ, सेलिंग प्रेशर ना आए और मैक्सिमम प्रॉफिट बुकिंग हो सके, राइट। और ये आपका यहाँ नीचे आप देख सकते हो, आपका अपना भी रेफरल आईडी जनरेट हो, हो जाता है यहाँ पर। जैसे देखिए मेरे ईमेल आईडी के नाम पे यहाँ पे रेफरल आईडी जनरेट हो चुका है। तो अब, आ, आप अपने डाउनलाइन में अपना रेफरल आईडी भी दे सकते हैं, right. So that's all for MFEV coins everyone. और मेटामास्टर यूट्यूब चैनल एक ऑथेंटिक सोर्स है इन्फॉर्मेशन का। कोई भी आपको Soilverse, MFEV coin, फिंजा इकोसिस्टम के बारे में चाहिए, so you can stay updated. आप जो है बेल आइकन प्रेस कर सकते हैं ताकि कोई भी नोटिफिकेशन जो है आपसे मिस ना हो। Till then everyone, thank you, stay blessed, जय हिंद।